Hello hello and welcome everyone, welcome back to the channel. तो आज हम बात करने वाले हैं NCERT solution class 6 social science civics का आपका जो फर्स्ट चैप्टर है understanding diversity. बहुत ही सिंपल चैप्टर था, पूरी वीडियो में एक्सप्लेन कर चुका हूँ, बट नहीं भी देखिए ना तो कोई दिक्कत नहीं यार। इस वीडियो में हम क्वेश्चन आंसर डिस्कस करेंगे और पूरा चैप्टर उसी के साथ समझ जाओगे, तुम्हें कोई टेंशन नहीं होने वाली। तो बस इस वीडियो में बने रहो और मौज मस्ती लेते रहो। तो चलो बिना किसी देरी के वीडियो को करते हैं शुरू। तो सबसे पहले मैं तुम्हारे सामने ले आया हूँ NCERT वाले क्वेश्चन, क्योंकि वो बहुत ज़रूरी है, उनको फटाफट करेंगे और फिर कुछ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट वाले क्वेश्चन हम बस देखेंगे और उससे पूरा चैप्टर यूं निपट जाएगा तुम्हारा। देखो सबसे पहले तुम्हारे, तुमको क्या बनाना है, एक लिस्ट बनाना है डिफरेंट फेस्टिवल्स की जो तुम्हारे लोकल एरिया में सेलिब्रेट किए जाते हैं। इसमें से कौन से सेलिब्रेशन बहुत सारे रिलीजियस या नॉन रिलीजियस कम्युनिटी से शेयर किए जाते हैं। रिलीजियस नॉन रिलीजियस नहीं है यहाँ पे, रीजनल और रिलीजियस है। ओके जी, तो ऐसे festival shared by different regional and religious community कौन कौन से हैं? Independence day, Republic Day, Gandhi Jayanti, जो कि किसी पर्टिकुलर धर्म के नहीं है, क्योंकि ये सारे क्या है, नेशनल फेस्टिवल है। तो हर देशवासी इन्हें मनाता है, चाहे वो किसी भी धर्म का हो, किसी कैसा भी हो, कोई दिक्कत नहीं। ठीक है, समझ में आया? ओके जी। What do you think living in India with its rich heritage of diversity adds to your life? Very important question, कहीं भी पूछा जा सकता है, तो इसको हम अच्छे से समझते हैं। Yes, living in India with its rich heritage of diversity adds to our life in the following way. We know different people, their culture, custom, traditions, background, these diverse things adds to our life. देखो सिंपल सी बात है, हम बहुत अलग-अलग तरीके के लोगों से मिलते हैं, उनका कल्चर सीखते हैं, उनके कस्टम सीखते हैं, उनके बैकग्राउंड के बारे में जानते हैं, और ये डाइवर्स नॉलेज हमारी लाइफ के बहुत अच्छे एक्सपीरियंसेस को बनाती है। उसके अलावा geographical diversity decide our way of life, our food, our occupations, many other things. इसके अलावा अगर जोग्राफिकल DIVERSITY आपने कई बार देखा होगा, कोई पहाड़ों में रहता है तो वो एक तरीके का काम करता है, उनकी खेती बाड़ी अलग तरीके की, उनकी लैंग्वेज, ऑक्यूपेशन, फूड सब कुछ अलग तरीके का होता है। We relish our customs and tradition, और हम अपने कस्टम एंड ट्रेडिशंस को बहुत रिलिश करते हैं, उन्हें खुशी से एंजॉय करते हैं। Next, do you think the term unity in diversity is an appropriate term to describe India? क्या आप मानते हैं हमारे देश को डिस्क्राइब करने के लिए ये सही टर्म है? What do you think, why do you, what do you think Nehru is trying to say about Indian unity in the sentence quoted above from the book The Discovery of India? भाई देखो, इस क्वेश्चन ने आपको दो चीज़ें बता दी। पहला तो नेहरू जी ने ये कोट दिया था यूनिटी इन DIVERSITY, दूसरा कौन सी बुक में दिया था द डिस्कवरी ऑफ इंडिया। आपके जीके के लिए इंपॉर्टेंट था तो मैंने बता दिया। आगे बढ़ते हैं, समझते हैं। Yes, we think that the term unity in diversity is an appropriate term to describe India. ठीक है, ये आपको लिखनी ही लिखनी है लाइन। नेक्स्ट, डाइवर्सिटीज की बात करें, जोग्राफिकल DIVERSITY है हमारे देश में, physical feature, climate, vegetation, river, lake, कोई कहीं कोई कहीं कोई कहीं कोई कहीं। कल्चरल DIVERSITY बहुत ज़्यादा है, कोई कोई लैंग्वेज बोल रहा है, किसी का कोई रिलीजन है, कोई कम्युनिटी है, कोई कस्टम है, कोई फेस्टिवल मना रहा है, कोई अलग अलग। हमारे देश में बहुत भयंकर DIVERSITY है, specially cultural. Despite all these diversity there is unity among people. But इस सब DIVERSITY के होने के बावजूद हमारे देश में गजब की यूनिटी है, हम सब एक हैं। They stood against the British and threw mighty empire by adopting ahimsa and peaceful means. हमारे देश में इतनी वेराइटी होने के बावजूद भी हमने मिल के एकता दिखा के हमारे देश से ब्रिटिशर्स को भगा दिया। All the people belonging to various religions are one when the country's interest are involved. जैसे हमारे देश की अगर आप आर्मी की बात करो तो वहाँ पे कभी कोई ये नहीं देखता कि भाई कोई हिंदू है मुसलमान है, हमारे देश की आर्मी है वो आर्मी है, सिर्फ आर्मी, डू नॉट मैटर वो कौन सी सोसाइटी से आते हैं, वो कौन सी कास्ट है, कौन सी क्या है, कुछ फ़र्क नहीं पड़ता, समझ रहे हो। इसी सिमिलरली जब हमारे देश का मैच होता है ऑस्ट्रेलिया से तो आपने देखा है कैसे पूरा देश एक हो जाता है, कोई फर्क नहीं पड़ता आप कौन से धर्म के हो, हर इंसान के दिमाग में बस एक चीज़ होती है भाई आज इंडिया जीत जाए, हमारा देश जीत जाए, समझ रहे हो। In natural disaster they wholeheartedly contribute for migrating the sufferings of people. और सबसे ज़्यादा यूनिटी हमें पता चलती है जब हमारे देश में कोई आपदा आ जाती है। आप भी ये चीज़ हमेशा लाइफ में आगे एक्सपीरियंस करोगे। कई बार आपके आसपास के लोग, आपके जो बहुत अच्छे फ्रेंड्स मे बी नहीं भी हों, बट जब आप किसी ऐसी प्रॉब्लमेटिक सिचुएशन में फंस जाओ और आप तब आप एक दूसरे की जो हेल्प करते हो ना, उससे एक बहुत ही अच्छा बॉन्ड बहुत जल्दी शेयर हो जाता है। तब आप ये नहीं सोचते हो कि यार ये इसका क्या सरनेम है, क्या नाम है, बट आपकी प्रॉब्लम को सॉल्यूशन मिल रहा है ना, वो इंपॉर्टेंट है, दोनों खुश हो रहे हैं। अगला, underline the line in the poem sung after the Jallianwala Bagh massacre which according to you reflect India's essential unity. ठीक है, तो करते हैं। Don't forget the days of blood, oh friend, बकवास, ये लाइन आपको लिखने की कोई जरूरत नहीं है, छोड़ो। अगला क्वेश्चन, चूज अनदर रिलीजन, ये भी छोड़ो। और अब हम चलते हैं वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की तरफ। ये सारे क्वेश्चन तुम चिंदी पिंदी खुद करते हैं ना। Let's find out some very important question guys. Okay, ये आ गया हमारा very important question. India is a country of many diversities, explain giving example. हमारे देश में एक DIVERSITY नहीं है, बहुत अलग-अलग तरीके की DIVERSITY है। जैसे कि the special features of one of the special features of India is that it is a country of many diversities. Example, we speak different languages such as Hindi, Punjabi, Gujarati. हम अलग-अलग तरह के खाना खाते हैं, कोई चावल दाल, राजमा, इडली, डोसा, रोटी, अलग-अलग। हमारे फेस्टिवल्स बहुत अलग हैं, कोई होली, दिवाली, ईद, गुरुपूर्व, क्रिसमस, बैसाखी, और अलग-अलग। अलग-अलग धर्म है, Hinduism, Islam, Sikhism, Christianity, different type के क्लब कपड़े पहनते हैं, sari, blouse, kurta pyjama, shirt, pant, jeans, tie, oh sorry <laughs> jeans tie तो कुछ होता नहीं है ना, जीन्स और टी शर्ट, कुछ भी हो सकता है। देखो ये भी इंपॉर्टेंट नहीं है, इंपॉर्टेंट कुछ नहीं है, इतने लंबे बुक, ओ बेटे कौन करे, ये है ना, how are history and geography tied in the cultural life of a region, समझते हैं। Explain giving example of Kerala and Ladakh, ये पढ़ लो क्योंकि बुक में भी बड़ा अच्छा कॉन्सेप्ट दे रखा है।
सिंपल सी बात है, जो लोग केरला में रहते हैं इंडिया के एकदम साउथ में, और जो लोग लद्दाख में रहते हैं इंडिया के एकदम नॉर्थ में, इन दोनों की लाइफ को आप कंपेयर कर लो, आप समझ जाओगे कि गजब की DIVERSITY है हमारे देश में। Kerala and Ladakh are quite different in terms of their geographical feature. Geographically बहुत दूर दूर है। It was the geography of Kerala which made the possibility of spice cultivation there. ठीक है, वहाँ पे क्या होता है, स्पाइस का कल्टीवेशन होता है। So far Ladakh is concern, its special geographical location flourish the business of wool collection among the Ladakhi people. और लद्दाख में कौन सा बिजनेस होता है, वूल, जो होते हैं ना wool collection. The people of Ladakh carefully collect the wool of sheep and sell it to the traders from Kashmir. Kashmir के लोगों को वो ऊन बेच देते हैं। The history of both regions has been affected by similar culture influences. देखो, बट इन दोनों की जो हिस्ट्री है ना वो सिमिलर कल्चरल इन्फ्लुएंस की वजह से चेंज होती है। वो कैसे? Both regions were influenced by Chinese and Arab traders. दोनों ही जगह पे चाइनीज और अरब ट्रेडर्स आए थे। Thus we can say the history and geography are often tied in the cultural life of a region. समझ में आ गया? मतलब पॉइंट टू पॉइंट आप एकदम समझ सकते हो छोटी छोटी चीज़ें। जैसे आपने इसमें क्या, पहले आपको उनकी डिफरेंस के बारे में बात करनी है, उनके बिजनेस, फिर उसके बाद उनका जो एक मेन चीज़ थी कि हिस्ट्री दोनों की सेम चीज़ से अफेक्ट होती है। अगला question, what does diversity add to our life. ये क्वेश्चन अभी हम ऑलरेडी भी एक बार पढ़ चुके हैं, DIVERSITY हमारी लाइफ में क्या ऐड करती है, ठीक है, बट फिर एक बार देख लेते हैं। देखो, diversity is dissimilarity in a way of our life. Diversity क्या है? हमारे जीने के तरीके में अलग अलग अलगपन। It is observed in religious function, in festival, language. One thing that is unique about diversity is that it teaches us to live and adjust our self in a broad society. ये हमें सिखाता है अलग अलग लोगों के बीच में अपने आप को एडजस्ट करना और रहना। हमारा कॉन्स्टिट्यूशन मानता है in respect to all human beings. हमारा कॉन्स्टिट्यूशन हमें सिखाता है कि हर इंसान की आपको इज्जत करनी है सिमिलर तरीके से, फ़र्क नहीं पड़ता वो अमीर है, गरीब है, छोटा है, बड़ा है, मोटा है, काला है, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। Diversity makes us tolerant and just. Diversity हमें सिखाती है जस्टिस, क्योंकि जो कि बहुत ज़रूरी है, इंसाफ और टॉलरेंस, कि भाई सिर्फ ये नहीं कि हम ही ठीक है, सामने वाले के लिए भी आपको सुनना ही पड़ेगा कि वो क्या कहना चाहता है। We know how to behave with other people belonging to different caste, creed और कल्चर। अब हम जानते हैं कि बाकी लोगों के बीच से कैसे बिहेव करना है और वो लोग कैसे बिहेव करते हैं, ठीक है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ चुका है, how do we explain diversity. तो समझते हैं फटाफट। Diversity is a term that applies to dissimilarity. Diversity कहाँ अप्लाई होती है? जहाँ पे डिसिमिलैरिटीज होती हैं। It may be in a language, food, culture, living, religion, etcetera etcetera, किसी भी चीज़ में हो सकती है ना। India is a unique country where one can observe it extensively. India क्या है? यूनिक कंट्री है जहाँ पे आप सब कुछ ऑब्जर्व कर सकते हो, हर तरीके की चीज़ें।
There are a number of festival, language, dresses, religions, regions बहुत सारे हैं, इसी वजह से बहुत सारी अलग-अलग वेराइटी हमारे पास। People of India are Indians and they salute to one flag. इस सब के बावजूद भी हम सब भारतीय कहलाते हैं, इंडियन कहलाते हैं, हम एक फ्लैग मानते हैं, हम एक नेशनल एंथम गाते हैं। ये क्या है? ये यूनिटी ही तो है हमारी DIVERSITY में। DIVERSITY occurs when we travel to different parts of the world. DIVERSITY होगी जब हम अलग-अलग जगह पहुंच जाते हैं, ठीक है। Now, since time immemorial, people have been visiting different lands in order to learn something and to trade. अब सब बहुत समय के साथ लोग अलग-अलग जगह पहुंच गए, कोई कहीं जा के सेटल हो गए, कोई कहीं जाके सेटल हो गए, ट्रेड के अलग-अलग पर्पस से। उन्होंने अलग-अलग लाइफस्टाइल को अपना लिया, अलग लैंग्वेज ले ली, अलग कल्चर हो गया, सब कुछ चेंज हो गया। DIVERSITY की वजह से हमारी geographical variation and natural calamities में भी डिफरेंस पड़ा, जो कि आपने कश्मीर एक कोल्ड प्लेस है और टेम्परेचर वहाँ ज़ीरो से भी कम जाता है। नेचुरली कश्मीर में लोग वुलन, पूरा एग्जाम्पल इन्होंने चेप दिया है ज़्यादा नंबर के लिए, जो हमने पूरा पढ़ा था लद्दाख वाला, ठीक है ना। आई होप आपको, मेरे ख्याल से इसके अलावा और कुछ ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है नहीं। यस, सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो चुके हैं, सारे NCERT क्वेश्चन हो चुके हैं। आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं करा तो क्या कर रहे हो यार, फटाफट सब्सक्राइब बटन दबाओ, टकाटक सब्सक्राइब बटन दबा दो, ठीक है। आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, take care and पढ़ते रहिए और मौज लेते रहिए।